हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
पीएम मोदी को हाल ही में किस देश ने अपने सर्वोच्च राजकीय सम्मान से सम्मानित किया है? इसके ऑप्शन है फ्रांस, रूस, यूक्रेन और मिस्र। इसका सही उत्तर है मिस्र। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिस्र के सर्वोच्च राजकीय सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया गया। पीएम मोदी हाल ही में मिस्र के दौरे पर थे, जहां उन्हें इस सम्मान से सम्मानित किया गया। मिस्र के राष्ट्रपति ने काहिरा में पीएम मोदी को इस सम्मान से नवाजा। अपने मिस्र दौरे के दौरान उन्होंने मिस्र की 1000 साल पुरानी अल हकीम मस्जिद का भी दौरा किया। मिस्र पूर्वोत्तर अफ्रीका का देश है। इसकी राजधानी काहिरा है। केंद्रीय खेल मंत्री ने किस शहर में अत्याधुनिक बीएसएफ हॉकी टर्फ ग्राउंड का उद्घाटन किया? इसके ऑप्शन है जयपुर, श्रीनगर, जालंधर और शिमला। इसका सही उत्तर है जालंधर। केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने बीएसएफ परिसर जालंधर में नवनिर्मित अत्याधुनिक बीएसएफ हॉकी टर्फ ग्राउंड का उद्घाटन किया। इस नवनिर्मित स्टेडियम को अंतर्राष्ट्रीय मानकों का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए भारतीय हॉकी महासंघ से भी सभी आवश्यक मंजूरी मिल गई है। बीएसएफ के महानिदेशक नितिन अग्रवाल भी इस कार्यक्रम में उपस्थित थे। ग्रीस में किस राजनेता ने पीएम के रूप में दूसरे कार्यकाल का चुनाव जीता है? इसके ऑप्शन हैं क्यारीकोस मित्सोटाकिस, एलेक्सिस सिप्रास, एंटोनिस और इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है क्यारीकोस। ग्रीस में कंजर्वेटिव नेता और ग्रीस के प्रधानमंत्री क्यारीकोस ने ग्रीस पीएम के रूप में दूसरा कार्यकाल जीत लिया है। 55 वर्षीय क्यारीकोस की न्यू डेमोक्रेसी पार्टी ने देश में संपन्न हुए चुनाव में शानदार जीत दर्ज की। उन्होंने 8 जुलाई 2019 से 24 मई 2023 तक ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। यह उनका दूसरा कार्यकाल होगा। ग्रीस एक दक्षिण पूर्वी यूरोपीय देश है। इसकी राजधानी एथेंस है। हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे चुना गया है? इसके ऑप्शन है रोहित जावा, अजय सिन्हा, विवेक कसाना और जी वेणुगोपाल। इसका सही उत्तर है रोहित। रोहित जावा को हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में पदग्रहण करेंगे। वो इस पद पर संजीव मेहता का स्थान लेंगे। कंपनी की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार हिंदुस्तान यूनिलीवर के एमडी और सीईओ के रूप में लगभग इक्कीस दशमलव तिरतालीस करोड़ का वार्षिक वेतन लेंगे। 1986 बैच के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से पढ़े रोहित दिल्ली विश्वविद्यालय से एमबीए की डिग्री हासिल की है। वनडे क्रिकेट में लगातार 3 वनडे में 5 क्रिकेट का हाल लेने वाले पहले स्पिनर कौन बने हैं? रविंद्र जडेजा, एडम जंपा, वानिंदु, मोइन अली। इसका सही उत्तर है वानिंदु हसरंगा।
श्रीलंका के spinner Wanindu Hasaranga one day cricket इतिहास में लगातार तीन बार पांच वनडे विकेट लेने वाले पहले स्पिनर बन गए हैं। उन्होंने ये उपलब्धि वनडे विश्व कप क्वालिफायर के दौरान आयरलैंड के खिलाफ हासिल की। श्रीलंका ने बुलावायो के क्वींस स्पोर्ट्स क्लब में आयरलैंड को 133 रनों से हरा दिया। उन्होंने इस मामले में दिग्गज पाकिस्तानी गेंदबाज वकार यूनिस की बराबरी कर ली है। भारत में तकनीकी शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने के उद्देश्य से किसने 255.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर मंजूर किए हैं? इसके ऑप्शन है World Bank, Asian Development Bank, AIIB, New Development Bank. इसका सही उत्तर है वर्ल्ड बैंक। विश्व बैंक ने पूरे भारत में सरकारी संस्थानों में तकनीकी शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने के उद्देश्य से 255.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है। ये फंडिंग अगले पाँच वर्षों के दौरान लगभग 275 चयनित सरकारी संचालित तकनीकी संस्थानों को सहायता प्रदान करेगी। इसकी मदद से सालाना तीन लाख पचास हजार से अधिक छात्रों को लाभ होगा। अब इस वीडियो में हम आपको सवाल का सही उत्तर बताते हैं जो हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। वो सवाल था, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के अनुसार रहने के लिहाज से दुनिया का सबसे अच्छा शहर कौन सा है? इसके ऑप्शन थे न्यूयॉर्क, वियना, बर्न और टोक्यो। इसका सही उत्तर है वियना। अब इस वीडियो में हम आपको एक सवाल के साथ छोड़े जाते हैं जिसका सही जवाब अगर आपको पता है तो आप हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में उसको करके ज़रूर बताएं। तो वो सवाल है, भारत के किस गायक संगीतकार को बर्मिंघम सिटी यूनिवर्सिटी ने डायरेक्ट की उपाधि से सम्मानित किया है? इसके ऑप्शन है सोनू निगम, अरिजीत सिंह, गुरु रंधावा और शंकर महादेवन। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर अब तक आपने JagranJosh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो education से जुड़ी तमाम जानकारी को जानने के लिए आप JagranJosh को ज़रूर सब्सक्राइब करें।